वह दिन याद है आप लोगों को जब Boti_Media के प्रतिनिधि पत्रकार रवीश <laughs> रोते रोते कहते थे कि कोई आता नहीं है, भाजपा का सबने मुझे बाइकाट कर दिया है, कोई आएगा नहीं तो मैं रिपोर्टिंग कैसे करूँगा। आज उसी Boti_Media के लोग इस बात को सेल-, सेलिब्रेट कर रहे हैं कि आईएनडीए ने बहुत सारे, अ, पत्रकारों को बाइकाट कर किया है। <laughs> शर्म नहीं आ रही है। एक तरफ राइट टू एक्सप्रेशन की लड़ाई लड़ने का ढोंग करते हैं, दूसरी तरफ, अ, लोगों को, पत्रकारों को अपनी बात ना कहने देने के लिए, हम्म, रोकने के लिए, हम्म, ऐसे उत्सव का माहौल बनाया हुआ है इन लोगों ने। अरे कोई तकलीफ है आप कंप्लेन करिए, आप भी अपनी बात रखिए, वो भी अपनी बात रख रहे हैं। हाँ, इतने दिनों से इतने सारे बोटी, अ, यूट्यूबर्स पता नहीं क्या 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 कह, कह रहे हैं। कल को इनके खिलाफ कोई कार्रवाई होती है और वो सेलिब्रेट की जाती है तो क्या उसकी स्वीकृति मिलेगी इन सब लोगों की तरफ से? ये गलत हो रहा है। वो शायद वो चाहे बिहार में मनीष के साथ हो या अब आईएनडीए के लोगों द्वारा उठाया गया कदम हो, ये गलत किया जा रहा है पूरी तरह।